Morning everyone, welcome to my foundation classes. आज हम यहाँ देखेंगे 22 मई 2020 का Current affairs और साथ में ही मैं डेली आपको कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी कराती हूँ, जिसमें अभी हम लोग यहाँ पे 2019-20 में दिए गए अवार्ड्स के बारे में पढ़ रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो आज का पहला क्वेश्चन है, 21 मई को निम्न में से कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 21 मई को कौन सा दिवस मनाया जाता है? इसमें आपका ऑप्शन डी हो जाएगा उपरोक्त सभी। आतंकवाद विरोधी दिवस, अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस और संवाद और विकास हेतु विश्व सांस्कृतिक विविधता दिवस। कौन कौन से दिवस? आतंकवाद विरोधी दिवस, अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस और संवाद और विकास हेतु विश्व सांस्कृतिक विविधता दिवस कब मनाता है? 21 मई को। और 21 मई को आतंकवाद विरोधी दिवस क्यों मनाया जाता है? तो इसी दिन 1991 में राजीव गांधी की हत्या कर दी गई थी। 21 मई 1991 में राजीव गांधी की हत्या कर दी थी किसने? लिट्टे आतंकवादियों ने। लिट्टे जो एक आतंकवादी समूह है, इसने 1991 में राजीव गांधी की हत्या कर दी थी। और कहाँ पे किया था? तो तमिलनाडु के श्री पेरम्बदूर में। कहाँ पे? तमिलनाडु के श्री पेरम्बदूर में। कब? 21 मई 1991 में। और इसी दिन आतंकवाद विरोधी दिवस मनाया जाता है। और अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस ये भी मनाया गया 21 मई को। पहले अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस कब मनाया जाता था? तो 2019 के पहले ये 15 दिसंबर को मनाया जाता था। कब? 15 दिसंबर को। और भारत की सिफारिश पर अब ये 21 मई को मनाया जाता है। और 21 मई को कौन सा दिवस मनाया गया? संवाद और विकास हेतु विश्व सांस्कृतिक विविधता दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने Sukoon COVID nineteen beat the stress programme start किया है? तो Sukoon COVID nineteen beat the stress कार्यक्रम किसने स्टार्ट किया है? ये किया है जम्मू कश्मीर ने। तभी जम्मू कश्मीर ने एक प्रोग्राम स्टार्ट किया है, उसका क्या नाम है? Sukoon COVID nineteen beat the stress. ये प्रोग्राम लॉकडाउन से पड़ने वाले मनोवैज्ञानिक प्रभाव को दूर करने के लिए अपनाए जाने वाले उपायों के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए स्टार्ट किया है। किसने? जम्मू कश्मीर ने। नाम क्या है प्रोग्राम का? Sukoon COVID nineteen beat the stress. और यहाँ है आपका जम्मू कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर के भी लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं गिरीश चंद्र मुर्मू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाबार्ड के अगले अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया गया है? तो नाबार्ड के अगले अध्यक्ष कौन होंगे? ये होंगे गोविंदा राजुलू चिंटला। गोविंदा राजुलू चिंटला नाबार्ड के अगले अध्यक्ष होंगे। ये अभी नाबार्ड के मुख्य महाप्रबंधक हैं और इन्हीं को अगला अध्यक्ष चुना गया है। और अभी कौन है अध्यक्ष? यह है हर्ष कुमार भानवाला। ये मैंने आपको कल बताया था। और यहाँ है आपका नाबार्ड। तो नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या होता है? National Bank for Agriculture and Rural Development. क्या होता है? National Bank for Agriculture and Rural Development. और नाबार्ड का स्थापना कब हुआ था? ये भी मैंने आपको कल बताया था, 1982 में। कब? 1982 में। और इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। और अगले अध्यक्ष कौन होंगे अब? गोविंदा राजुलू चिंटला।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में ग्रामीण आजीविका मिशन की महिलाओं द्वारा दीदी वाहन सेवा शुरू की गई है? तो दीदी वाहन सेवा जो ग्रामीण आजीविका मिशन की महिलाओं द्वारा स्टार्ट किया गया है, किस राज्य में? ये किया गया है मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में झाबुआ जिले में दीदी वाहन सेवा स्टार्ट किया गया है। और ये स्टार्ट क्यों किया गया है? ये सेवा ग्रामीण महिलाओं के लिए सुरक्षित डिलीवरी यानी कि प्रसव के लिए स्टार्ट किया गया है, दीदी वाहन सेवा। और अभी मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने कोविड नाइन्टीन रोगियों को वीडियो कॉलिंग सुविधा और टीवी सेट देने का भी निर्णय लिया है। और यहाँ मध्य प्रदेश है तो मध्य प्रदेश के सीएम कौन है? शिवराज सिंह चौहान। और वहाँ के राज्यपाल हैं लालजी टंडन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय इस्पात संघ ने हाल ही में किसे अपना नया अध्यक्ष नियुक्त किया है? तो भारतीय इस्पात संघ यानी कि इंडियन स्टील एसोसिएशन ने अध्यक्ष किसको नियुक्त किया है? ये क्या है? दिलीप उम्मेन को। दिलीप उम्मेन को अभी भारतीय इस्पात संघ ने अपना अध्यक्ष नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के प्रधानमंत्री थॉमस थबाने ने औपचारिक रूप से अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो थॉमस थबाने ये कहाँ के प्रधानमंत्री थे? ये थे लेसोथो के। कहाँ के? लेसोथो के। कौन थे? थॉमस थबाने। और इन्होंने अभी इस्तीफा दे दिया है। और यहाँ है आपका लेसोथो, तो लेसोथो की राजधानी कहाँ है? मासेरू। कहाँ है? मासेरू। और यहाँ का करेंसी है लेसोथो लोटी। लेसोथो लोटी लेसोथो का करेंसी है। और अब यहाँ के अगले पीएम होंगे वहाँ के अभी जो वित्त मंत्री हैं मोकेटसी मोहोरो। क्या नाम है? मोकेटसी मोहोरो वहाँ के अब अगले पीएम होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और किस देश ने हाल ही में पांच नए बंदरगाहों और दो नए प्रोटोकॉल मार्गों के संचालन के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किया है बांग्लादेश ने। तभी भारत और बांग्लादेश ने पांच नए बंदरगाहों और दो नए प्रोटोकॉल मार्गों के संचालन के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है। और यहाँ है आपका बांग्लादेश, तो बांग्लादेश की राजधानी कहाँ है? ढाका। करेंसी है टाका। और यहाँ के संसद का नाम क्या है? संसद का नाम है जातीय संसद। क्या है? जातीय संसद। और यहाँ के राष्ट्रपति कौन है? यहाँ के राष्ट्रपति हैं अब्दुल हामिद। और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हसीना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लता मंगेशकर ने आत्मनिर्भर भारत के लिए कौन सा गाना गाया है? तो लता मंगेशकर ने आत्मनिर्भर भारत के लिए कौन सा गाना गाया है? ये गाया है जयतु भारतम। जयतु भारतम। इस गाने को 200 से अधिक गायकों ने गाया है। और इस गाने को किसने लिखा है? प्रसून जोशी ने। किसने? प्रसून जोशी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा केंद्र शासित प्रदेश कोरोना मुक्त हो गया है? तो अभी कोरोना मुक्त कौन सा केंद्र शासित प्रदेश हो गया है? ये हो गया है लद्दाख। तो अभी लद्दाख कोरोना मुक्त केंद्र शासित प्रदेश हो गया है। और यहाँ है आपका लद्दाख, तो लद्दाख के अभी लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? राधा कृष्ण माथुर। राधा कृष्ण माथुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीनी की सरकार ने हाल ही में किस देश के निर्यात पर अस्सी फीसदी का टैरिफ लगा दिया है? तो चीनी सरकार ने किस देश के निर्यात पर 80 परसेंट का टैरिफ लगा दिया है? ये लगा दिया है ऑस्ट्रेलिया पे। किस पे? ऑस्ट्रेलिया पे।
अभी चीनी सरकार ने ऑस्ट्रेलिया के निर्यात पर 80 फीसदी का टैरिफ लगा दिया है। अब ये टैरिफ ये क्या होता है? तो ये अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में लगाया जाने वाला कर है, यानी कि टैरिफ आयात निर्यात पर लगाया जाने वाला टैक्स है। और अभी चीन ने ऑस्ट्रेलिया के निर्यात पर 80 परसेंट का टैरिफ लगा दिया है। और यहाँ है आपका ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कहाँ है? ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा। और यहाँ का करेंसी है डॉलर। और यहाँ के संसद का नाम है पार्लियामेंट। और यहाँ के अभी प्राइम मिनिस्टर हैं स्कॉट मॉरिसन। क्या नाम है? Scott Morrison. नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईआईटी दिल्ली और जापान के एक प्रौद्योगिकी संस्थान के अनुसंधान के अनुसार कौन सी आयुर्वेदिक जड़ी बूटी कोविड नाइन्टीन संक्रमण के रोकथाम के लिए एक प्रभावी औषधि हो सकती है? तो कौन सी आयुर्वेदिक जड़ी बूटी कोविड नाइन्टीन संक्रमण के रोकथाम के लिए एक प्रभावी औषधि हो सकती है? तो ये है अश्वगंधा। क्या नाम है? अश्वगंधा। तो अश्वगंधा कोविड नाइन्टीन संक्रमण के रोकथाम के लिए प्रभावी औषधि हो सकती है। किसके अनुसार? आईआईटी दिल्ली और जापान के एक प्रौद्योगिकी संस्थान के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मॉडर्ना फर्म द्वारा विकसित कोविड नाइन्टीन वैक्सीन सकारात्मक परिणाम दिखाने वाली पहली वैक्सीन बनी है। यह फर्म किस देश में है? तो ये फर्म कहाँ है? तो ये है अमेरिका में। तभी मॉडर्ना फर्म द्वारा विकसित कोविड नाइन्टीन वैक्सीन सकारात्मक परिणाम दिखाने वाले पहली वैक्सीन बनी है। और ये कहाँ है? ये है अमेरिका में। और अमेरिका की राजधानी कहाँ है? वाशिंगटन डीसी। और वहाँ का करेंसी है डॉलर। और वहाँ के संसद का नाम क्या है? संसद का नाम है कांग्रेस। क्या नाम है? कांग्रेस। और वहाँ के राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार द्वारा हाल ही में जारी की गई कचरा मुक्त शहरों की फाइव स्टार रेटिंग में कौन सा शहर शामिल नहीं है? तो कचरा मुक्त शहरों की फाइव स्टार रेटिंग में कौन सा शहर शामिल नहीं है इसमें से? तो ये है भोपाल। तो अभी केंद्र सरकार द्वारा जारी की गई कचरा मुक्त शहरों की फाइव स्टार रेटिंग में भोपाल शहर शामिल नहीं है। और इसमें कौन कौन सा शहर शामिल है? इसमें टोटल छः शहर शामिल है। कौन कौन सा? तो तीन नाम दिया गया है यहाँ पे। इंदौर जो एमपी में है, सूरत जो गुजरात में है। गुजरात के दो शहर को शामिल किया गया है, एक तो आपका सूरत हो गया और दूसरा राजकोट। और अंबिकापुर ये कहाँ है? ये छत्तीसगढ़ में है। और कर्नाटक के मैसूर को और महाराष्ट्र के नवी मुंबई को शामिल किया गया है। तो कौन कौन सा शहर हो गया? अंबिकापुर जो छत्तीसगढ़ में है, राजकोट और सूरत जो गुजरात में है, मैसूर जो कर्नाटक में है और इंदौर जो एमपी में है और महाराष्ट्र में नवी मुंबई को इन सब शहरों के किस चीज़ में शामिल किया गया है? फाइव स्टार रेटिंग में, कचरा मुक्त शहरों की फाइव स्टार रेटिंग में शामिल किया गया है। इसमें तीन श्रेणी है, फाइव स्टार श्रेणी, थ्री स्टार श्रेणी और सिंगल स्टार श्रेणी। फाइव स्टार श्रेणी में छः शहरों को शामिल किया गया है, थ्री स्टार श्रेणी में पैंसठ शहरों को शामिल किया गया है और सिंगल स्टार में 70 शहर को शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसको ब्रिटेन स्थित द सिख ग्रुप द्वारा दुनिया भर में 30 साल से कम उम्र के 100 सबसे प्रभावशाली सिख व्यक्तित्वों में से एक के रूप में चुना गया है? तो इसमें किनको चुना गया है? ये चुना गया है मनमीत कौर को। मनमीत कौर को। तभी मनमीत कौर को ब्रिटेन स्थित द सिख ग्रुप द्वारा दुनिया भर में 30 साल से कम उम्र के 100 सबसे प्रभावशाली सिख व्यक्तित्वों में से एक के रूप में चुना गया है। और मनमीत कौर ये पाकिस्तान की हैं और पाकिस्तान की पहली ये सिख महिला पत्रकार हैं जिनको इस पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया है। किनको? मनमीत कौर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी राज्य सरकार राज्य में काउंटर सेल, होम डिलीवरी और ई टोकन सिस्टम के माध्यम से शराब की बिक्री करेगी? तो कौन करेगा? ये करेगा झारखंड। तभी झारखंड में काउंटर सेल, होम डिलीवरी और ई टोकन सिस्टम के माध्यम से शराब का बिक्री करेगा। और यहाँ है आपका झारखंड, तो झारखंड के सीएम हैं हेमंत सोरेन और वहाँ के राज्यपाल हैं द्रौपदी मुर्मू। ओके गाइस, तो इसी के साथ आज का टॉप 15 current affairs क्वेश्चन हो चुका है। अब चलिए देखते हैं आज का एक्स्ट्रा क्वेश्चन। तो आज इसमें पहला क्वेश्चन है आपका, उनतीसवां व्यास सम्मान किनको मिला? तो उनतीसवां व्यास सम्मान किनको दिया गया है? ये दिया गया है नासिरा शर्मा को। नासिरा शर्मा को 2019 में व्यास सम्मान दिया गया। कितनवा था ये? उनतीसवां। और नासिरा शर्मा को किस चीज़ के लिए दिया गया है यह सम्मान? तो उनके उपन्यास कागज़ की नाव के लिए दिया गया है। क्या नाम है उपन्यास का? कागज़ की नाव। किसको दिया गया? नासिरा शर्मा को। कौन सा सम्मान? व्यास सम्मान। कितनवा? उनतीसवां। और व्यास सम्मान ये देना कब से स्टार्ट हुआ है? 1991 से। कब से? 1991 से। और ये किसके द्वारा दिया जाता है? के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा। नेक्स्ट है, पचपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार किनको मिला? तो पचपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार किनको दिया गया है? ये दिया गया है अक्कितम को। किसको? अक्कितम को। इनका पूरा नाम है अक्कितम अच्युतन नंबूदरी। क्या नाम है? अक्कितम अच्युतन नंबूदरी। ये मलयालम कवि हैं और इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया। कितनवा? पचपनवा। नेक्स्ट है, मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार 2019 से किनको सम्मानित किया गया है? तो मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार 2019 किसको दिया गया है? ये दिया गया है जोखा अलहार्थी को। क्या नाम है? जोखा अलहार्थी। कौन सा पुरस्कार दिया गया इनको? मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार 2019 दिया गया है। और इनको किस उपन्यास के लिए दिया गया है यह पुरस्कार? तो इनके उपन्यास का नाम है सेलेस्टियल बॉडीज। क्या नाम है? सेलेस्टियल बॉडीज। जोखा अलहार्थी का उपन्यास है और इसके लिए इनको मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार 2019 दिया गया।
नेक्स्ट है आपका बुकर पुरस्कार 2019 से किसको सम्मानित किया गया है? तो बुकर पुरस्कार किसको दिया गया है? तो इसमें आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, ए और बी दोनों, मार्गरेट एटवुड और बर्नराडाइन। क्या क्या नाम है? मार्गरेट एटवुड और बर्नराडाइन, इन दोनों को कौन सा पुरस्कार दिया गया है? बुकर पुरस्कार। मैन बुकर पुरस्कार और बुकर पुरस्कार दोनों में काफ़ी कन्फ्यूजन होता है, इसलिए मैंने दोनों साथ में डाला है। मैन बुकर पुरस्कार दिया गया है जोखा अलार्थी को और बुकर पुरस्कार दिया गया है मार्गरेट एटवुड और बर्नराडाइन को। नेक्स्ट है स्वच्छता एम्बेसडर अवार्ड 2019 से किनको सम्मानित किया गया है? तो स्वच्छता एम्बेसडर अवार्ड 2019 किनको दिया गया है? ये दिया गया है सचिन तेंदुलकर को। सचिन तेंदुलकर को 2019 में कौन सा सम्मान दिया गया? स्वच्छता एम्बेसडर का अवार्ड दिया गया है। ओके गाइस, तो आज के लिए इतना ही। चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट डे।